नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नाइक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के defence टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली update anti tank guided missile को लेके है। पिछले पाँच सालों के अंदर Indian defence मार्केट में काफ़ी सारे डेवलपमेंट हमको देखने को मिल रहा है, जिसमें ड्रोन से लेके मिसाइल तक को भी अभी हमारे प्राइवेट सेक्टर कंपनी डेवलप करने की कोशिश करने लगे हैं। ऐसे में अभी वीएम टेक्नोलॉजी, जो कि Indian defence मार्केट के लिए काफ़ी जाना पहचाना कंपनी है, इनकी तरफ से भी एक देसी man portable anti tank guided missile को डेवलप किया जा रहा है, जिसका नाम तब Asibal anti tank guided missile बताया गया था। इसको लेके काफ़ी सारे कंफ्यूजन इनिशियली क्रिएट हो गया था, जिसमें डीआरडीओ की तरफ से डेवलप किए जा रहे man portable anti tank guided missile और Asibal मिसाइल को लोग एक ही मिसाइल समझने लगे थे, जबकि अभी के लिए दो अलग अलग मिसाइल होने वाले हैं। अब ये एक थर्ड जनरेशन का man portable anti tank guided missile होने वाला है, जिसमें फायर एंड फॉरगेट सिस्टम होने वाली, यानी कि एक बार इसको फायर करने के बाद हमें टारगेट पर लॉक बनाए रखने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। इसके अलावा वीएम टेक्नोलॉजी की तरफ से बताया जा रहा है कि ये सिस्टम अभी वो एक्सपोर्ट भी करने के बारे में कोशिश कर रहे हैं। इसके लिए पहले से आर्मी की तरफ से उनको सपोर्ट भी किया जा रहा है और अभी के लिए इस मिसाइल की इंटरनल टेस्टिंग को कंप्लीट किया जा चुके हैं, जिसके बाद इसको फॉर्मली अभी आर्मी को ऑफर किया जा रहा है, जिसमें हो सकता है इसको आर्मी अपने सर्विस में शामिल करने से पहले इसकी कुछ यूजर ट्रायल को करने के बारे में सोच सकता है। इसके बाद अभी आर्मी में ऐसे बहुत ही ज्यादा मिसाइल की जरूरत पड़ने वाली है, तो उस डिमांड को अभी देखते हुए वीएम टेक्नोलॉजी की तरफ से उसको कैप्चर करने की कोशिश किया जा रहा है, जिसमें करीब चालीस हजार से भी ज्यादा हमको man portable anti tank guided missile system की जरूरत पड़ने वाली है। इस सेगमेंट में डीआरडीओ की man portable anti tank guided missile की बात करें तो ये एक मेन कंप्यूटर हो सकता है। Asibal मिसाइल की बात करें तो इसका वेट करीब 18.5 केजी के आसपास होने वाली है और इसकी रेंज करीब ढाई किलोमीटर तक सीमित रहने वाला है। जबकि सेम सेगमेंट अगर डीआरडीओ की man portable anti tank guided missile की बात करें तो इसका वजन 15 केजी से भी कम रहने वाला है और रेंज भी लगभग 2.5 किलोमीटर तक ही होने वाला है। तो वीएम टेक्नोलॉजी के लिए डीआरडीओ की एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल के साथ कंपीट करना एक टफ काम होने वाला है, क्योंकि मैन पोर्टेबल सिस्टम में वेट एक बहुत ही बड़ा मेजर पॉइंट हो सकता है, क्योंकि जो सिस्टम जितना हल्का होगा उसको कैरी करना इन्फेंट्री यूनिट्स के लिए उतना आसान होने वाला है, तो इसमें डीआरडीओ बाजी मार सकता है। अगला अपडेट S four hundred system को लेकर, जिसे दुनिया का सबसे खतरनाक एयर defence सिस्टम कहा जाता है। जब से भारत की तरफ से S four hundred system को खरीदा गया था तब से इसको लेके काफ़ी हंगामा हुआ था और यूएस की तरफ से भारत पर सैंक्शंस को लगाया जाएगा या नहीं लगाया जाएगा, इसको लेकर काफ़ी सारी धमकियां भी भारत को दिया गया था। लेकिन इसके बावजूद भी भारत अपने फैसले से पीछे नहीं हटा था, क्योंकि ये सिस्टम हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी है, जो कि china के साथ होने वाली किसी भी कॉन्फ्लिक्ट में एक गेम चेंजिंग वेपन साबित हो सकते हैं, क्योंकि इनके होते हुए चाइनीज फाइटर जेट कभी भी Indian एयरस्पेस में घुसने की कोशिश नहीं कर सकता। pakistan की बात करें तो pakistan के एयरक्राफ्ट अपने एयरस्पेस में भी अब सुरक्षित नहीं रहने वाले, जिनको हम लोग चाहे तो घर बैठे ही मार के गिरा सकते हैं। और pakistan के जो एयरक्राफ्ट वो अपने एयरस्पेस में अगर टेक ऑफ करेंगे तब भी S four hundred system Bharat के अंदर रहकर उनको मार सकता है। अभी जो है भारत को रशिया की तरफ से एस फोर हंड्रेड सिस्टम की टोटल तीन रेजिमेंट को डिलीवर किया जा चुका है और बाकी दो रेजिमेंट को आने वाले एक साल के अंदर ही भारत को डिलीवर करने की बात की गई है। अब प्रॉब्लम ये हो रहा है कि इनिशियली रशिया के साथ फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन करना जितना मुश्किल था, अभी ये और भी मुश्किल बनता जा रहा है, क्योंकि वर्तमान रशिया को स्विफ्ट ट्रांजैक्शन पोर्टल से भी बाहर कर दिया जा रहा है, तो किसी भी तरीके से इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन रशिया के साथ कर पाना बहुत ही मुश्किल हो रहा है। और अभी तक भारत और रशिया के बीच कोई भी अल्टरनेटिव पेमेंट मेथड को एस्टेब्लिश करने में हमको सक्सेस नहीं मिल पाया। खास करके रशिया और यूक्रेन के बीच हुई लड़ाई के बाद जो एडिशनल सैंक्शन वगैरह रशिया के ऊपर लगा दिया गया, तो उस वजह से काफ़ी सारे दिक्कत अभी सामने आ रहे हैं। लेकिन फिर भी रशिया की तरफ से भारत को बताया जा रहा है कि वो अगले साल की फरवरी से पहले ही भारत को एस फोर हंड्रेड सिस्टम की सभी रेजिमेंट को डिलीवर करने वाले हैं। अगला अपडेट Helicopter की तरफ से, और अभी आप सब जानते हैं कि HAL की तरफ से Helicopter के सेगमेंट में काफ़ी सारा तरक्की किया जा चुका है और अभी लाइट कॉम्बैट Helicopter से लेके लाइट यूटिलिटी Helicopter तक को Indian Army और इंडियन एयरफोर्स में भी धीरे धीरे इंडक्ट करना शुरू किया जा रहा है। और अभी HAL की तरफ से एक नए Helicopter को भी डेवलप किया जा रहा है जो कि आगे चल के इंडियन एयरफोर्स की मेन मीडियम लिफ्ट Helicopter बनने वाला है, जिसका नाम आप सभी indian मल्टी रोल Helicopter के तौर पर जानते हैं। अभी रिसेंटली एरो इंडिया शो के दौरान इसके एक मॉडिफाइड वेरिएंट को देखा गया था, जिसमें HAL की तरफ से काफ़ी सारे नए चेंजेस को वहां पे किया गया था। खास करके एरो इंडिया शो के दौरान इसकी जो मॉडल को वहां पे डिस्प्ले किया गया था, उसमें इसकी इंजन की पोजीशन, उसकी केसिंग और उसकी एग्जॉस्ट सिस्टम को थोड़े बहुत चेंजेस के साथ दिखाया गया था। इसके अलावा अभी इसकी तीन अलग अलग वेरिएंट को भी डेवलप करने का प्लान किया जा रहा है, जिसमें एयरफोर्स के लिए, नेवी के लिए और आर्मी के लिए अलग अलग वेरिएंट होने वाले हैं। अब HAL की तरफ से बताया जा रहा है कि लाइट कॉम्बैट Helicopter को डेवलप करने के बाद और indian मल्टी रोल Helicopter को आगे चल के डेवलप करने के बाद HAL के पास फ्यूचर में किसी भी कैटेगरी के Helicopter को डेवलप करने के लिए जो इनिशियल बिल्डिंग ब्लॉक होता है वो मौजूद रहने वाला है। यानी कि अब हमारे पास वो सभी टेक्नोलॉजी मौजूद होने वाला है जिनकी मदद से हम कोई भी Helicopter को डेवलप कर सकते हैं या किसी भी कैटेगरी के Helicopter को बना सकते हैं। लेकिन अभी के लिए HAL की तरफ से कोई भी हैवी अटैक Helicopter को डेवलप करने के बारे में सोचा नहीं जा रहा। इसमें HAL को सवाल भी किया गया था कि क्या अभी वो लाइट कॉम्बैट Helicopter को डेवलप करने के बाद Apache जैसे Helicopter को डेवलप करने की कोशिश कर सकते हैं। तो इस पर HAL का कहना था कि अगर उनको गवर्नमेंट की तरफ से ऐसे Helicopter को बनाने के लिए कहा जाता है तब जाके वो इस कैटेगरी के Helicopter को डेवलप करने के बारे में सोच सकते हैं, वरना अभी के लिए ऐसी कोई भी हैवी अटैक Helicopter को बनाने का इरादा नहीं है। और अभी बस HAL की तरफ से indian मल्टी रोल Helicopter को ही डेवलप करने की कोशिश किया जा रहा है और अभी इसके एक सिविलियन वेरिएंट को भी बनाने का प्लान किया जा रहा है, जिसको शायद वीवीआईपी ट्रांसपोर्टेशन के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। अगला अपडेट इंडियन एयरफोर्स की मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट की तरफ से, और अभी हम रिसेंटली खरीदे गए C-295 एयरक्राफ्ट के बारे में बात करने वाले हैं। आप सभी को पता होगा कि भारत की तरफ से अपनी एवरो एयरक्राफ्ट की फ्लीट को रिप्लेस करने के लिए टोटल छप्पन C-295 एयरक्राफ्ट को खरीदने का प्लान किया गया था। इसको लेके 2021 के सितंबर में सबसे पहले हमारी कैबिनेट कमेटी की तरफ से अप्रूवल दिया गया था, जिसके बाद ऑफिशियली इस डील को साइन कर दिया गया था, जिसमें कुल मिलाकर छप्पन एयरक्राफ्ट खरीदा जाने वाला था और इसमें से इनिशियली 16 एयरक्राफ्ट को फ्लाईअवे कंडीशन में भारत को एयरबस की तरफ से डिलीवर करने का प्लान किया गया था और बाकी जो बचे 40 एयरक्राफ्ट थे इनको भारत में बनाया जाने वाला था। इसके अलावा अभी इस एयरक्राफ्ट की एक कंप्लीट एमआरओ फैसिलिटी को भी भारत में बनाने का प्लान किया गया और इसके लिए पिछले साल ही गुजरात की वडोदरा में पीएम मोदी जी के द्वारा टाटा और एयरबस की जॉइंट फैसिलिटी की फाउंडेशन स्टोन को प्लेस किया गया था। अभी के लिए इनिशियल तीन साल के अंदर ही भारत को एयरबस की तरफ से 16 एयरक्राफ्ट को डिलीवर कर दिया जाएगा और इन्हीं तीन सालों के अंदर इस नए फैसिलिटी को बनाने का प्लान भी किया जा रहा है, जहां पर आगे चल के बाकी बचे हुए 40 सी टू नाइन्टी एयरक्राफ्ट को बनाया जाएगा। और अभी रिसेंटली येलो प्राइमर के साथ एक नई सी टू नाइन्टी एयरक्राफ्ट को स्पेन में एयरबस की फैसिलिटी के बाहर देखा गया था और अभी बताया जा रहा है कि इस एयरक्राफ्ट की पहली इंजन टेस्ट को कंप्लीट किया जा चुका है। हालांकि अभी तक ये बात क्लियर नहीं हुआ कि इस एयरक्राफ्ट को भारत को ऑफिशियली कब तक हैंडओवर किया जाएगा, लेकिन उम्मीद किया जा रहा है कि इनिशियल इंजन टेस्ट को कंप्लीट करने के बाद इसकी कई और फ्लाइट ट्रायल को करने के बाद तब जाके इसको भारत को डिलीवर किया जाएगा। अगला update Indian anti drone system की तरफ से है। लगभग दो साल पहले की बात करें तो हमारे लिए पाकिस्तानी ड्रोन एक बहुत ही मेजर चैलेंज को क्रिएट कर रहे थे, जिसके बाद बहुत ही तेजी के साथ भारत की तरफ से एंटी ड्रोन सिस्टम को खरीदने की कोशिश किया गया था और मल्टीपल वेंडर से अलग-अलग तरह के और अलग-अलग कैटेगरी की एंटी ड्रोन सिस्टम को भारत की तरफ से एक्वायर किया गया था। इसमें से एक डीआरडीओ की तरफ से डेवलप किए गए एंटी ड्रोन सिस्टम था, जिसे आप सभी इंडिजिनस एंटी ड्रोन सिस्टम कह सकते हैं। हालांकि ये थोड़ा बल्कि था, जिसे किसी भी ट्रक के ऊपर माउंट करके ऑपरेट करना पड़ता है, पर ये किसी भी एंटी ड्रोन सिस्टम के लिए कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं था, क्योंकि हमारी वेस्टर्न बॉर्डर की बात करें तो जिन भी लोकेशन में ऐसे ड्रोन घुसपैठ करते हैं मेजर लोकेशन में, इस एंटी ड्रोन सिस्टम को डिप्लॉय करने में हमको कोई परेशानी नहीं हुआ था। ये सिस्टम बहुत सॉफ्ट किल और हार्ड किल कैपेबिलिटी प्रोवाइड कर सकता है और अभी बताया जा रहा है कि इसकी परफॉर्मेंस को पिछले एक सालों से देखने के बाद आर्मी और एयरफोर्स की तरफ से इसमें काफ़ी संतुष्टि जताया जा रहा है। खास करके पंजाब सेक्टर की बात करें तो इसमें pakistan की तरफ से ड्रग्स को स्मगलिंग करने की कोशिश की जाती है और हथियार वगैरह भी स्मगलिंग करने की कोशिश की जाती है और इसके लिए ड्रोन्स का इस्तेमाल किया जाता है। और जब एक एक्सपेरिमेंटल बेसिस पर डीआरडीओ के एंटी ड्रोन सिस्टम को इस रीजन में टेस्ट किया गया तो इसका रिजल्ट बहुत ही बेहतरीन पाया गया था, जिसके बाद अभी आर्मी की तरफ से कुल मिलाकर तीस ऐसे सिस्टम को खरीदा गया था जिनको जम्मू कश्मीर से लेके पंजाब बॉर्डर में डिप्लॉय किया गया था। और बताया जा रहा है कि पिछले तीन महीनों के अंदर जब से इनको पूरी तरीके से ऑपरेशनल किया गया था, आर्मी के मुताबिक ये बहुत ही बेहतरीन तरीके से पाकिस्तानी ड्रोन को काउंटर कर रहे हैं और खास करके इसकी जो सॉफ्ट किल कैपेबिलिटी है इसकी प्रशंसा किया जा रहा है, जिसमें ये आसानी से पाकिस्तानी ड्रोन्स को जैम करके नाकाम कर रहा है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।